आज का वीडियो आपकी डिबांड पर है रिसेंटली मैंने आप लोगों को Amazon Keyword Research Process सिखाया था Using Helium 10 Tool और उस वीडियो पर बहुत सारे सेलर्स ने लिखा था कि वो Listing Optimization करना सीखना चाते हैं Using Helium 10 Stribble Tool तो आज मैं आपको इस Powerful Tool से आप अपने Amazon Listings को कैसे Optimize कर सकते हैं वो बताऊँगा Step by Step और अभी Helium 10 का Special Offer चल रहा है आप 30% Discount अवेल कर सकते हैं और 12 Month Platinum Subscription मेरा नाम है Saurabh, आप देख रहे हैं Amazing Marketer Let's Learn Something New Today सबसे पहले आपको अपने Helium 10 Dashboard में Login ले लेना है और उसके बाद आपको Tool Section में जाना है यहां Listing Optimize Section में आपको मिलेगा Scribble चीक है, तो Scribble को मैं Open कर देता हूँ और पहले आपको Scribble का एक बार Macro Level View समझा देता हूँ कि Exactly Scribble है क्या और उसके अंदर क्या-क्या Features है फिर मैं आपको दिखाऊँगा कि आप एक Already existing listing को कैसे Optimize कर सकते हैं या फिर अगर आप नई listing बनाना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पर बना सकते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा Scribble Tool open हो चुका है और इसके बाद यहाँ पर हम सबसे पहले Marketplace करेंगे तो यहाँ पर हम Marketplace को switch कर लेते हैं इंडिया पर इसके बाद तो यहाँ पर जो add phrases का section है यहाँ पर हम अपने keywords add करेंगे इसके लाब आप देख सकते हैं right side में हमें यहाँ पर title दिखाई दे रहा है तो इस पूरे section में हम title अपना बनाएंगे या existing title को copy paste करेंगे तो figure it out कि उसमें कितना further optimization का scope है इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर bullet point है bullet point हमारे पांचो bullet point यहाँ पर दिये गए है कि right में आप देखो को subject matter है subject matter basically हर listing में नहीं होता है लेकिन कुछ listings में होता है especially books के case में होता है कि let suppose अगर book physics related है और उसका कोई specific topic है या उससे related है तो obviously आप यहाँ पर subject matter में उसको mention करेंगे इसके लावा आप जब नीचे आएंगे तो देखेंगे यह description का section दिया हुआ है आप यहाँ पर अपना description create करेंगे and then finally the search term तो यह तो मोटा मोटा हो गया तो इस tool के बहुत ही amazing से feature है जैसी हम इसमें भी अपने keywords डालेंगे तब आपको दिखेगा कि यह tool क्या amazing तरीके से काम करता है तो चलिए यहाँ पर हम keywords डालते हैं keywords के case में मैंने already keywords निकाले हुए है और आप देखेंगे कि यहाँ पर जो my keywords folder है helium का ही तो उसमें मेरे दो keywords set बने हुए है seating tray and wooden water bottle तो अगर आपको यह पूरा process देखना है कि my keyword list में या इस folder में कैसे keywords जाते हैं और best of the best keywords कैसे निकालने है तो उसके लिए मैंने already एक video बनाया हुआ है आप चाहें तो उसको देख सकते हैं ठीक है और उसके बाद हम उसके आगे का process तो listing optimization का है या listing creation का है वो आज हम इसमें scribal में कर रहे हैं ठीक है तो मैं seeding tray को as an example ले रहा हूँ आज जिसमें आप देखोगे number of keywords 34 है तो आप इस पे जब click करेंगे तो आप देखेंगे इसके अंदर जितने भी keywords हैं वो सारे open हो जाएं तो मैंने 34 keywords select करें हुए हैं अगर आप germination tray या seeding tray बेच रहे हैं तो मैं आपको आगे बनने से पहले एक छोटा सा example दिखा देता हूँ कि actually germination tray या seeding tray क्या होती है क्या product है जिसको हम आज कोशिश करेंगे optimize करने के लिए तो आप देख सकते हैं जो germination tray होती है या seeding tray होती है जिसमें हम seeds डालते हैं और उसमें छोटोटे taplings create होते हैं पोधे create होते हैं तो वो इस टाइप का product होता है और इसी को आज हम कोशिश करेंगे optimize करने के लिए तो बायो ब्लूम्स एग्रों इंडिया प्रेवेट लिंटेड फ्लास्टिक सीड जर्मिनेशन ट्रेड 50 काविटी ब्लाक 10 पीसे तो यह हमारी एक लिस्टिंगे जिसको हम आज optimize करने के ट्राइब करेंगे इसके बाद इसके यहां पर हमारे बुलेट पॉइंट से नीचे जाएंगे तो हम देख सकते हैं यहां पर इसका प्रोड़क्ट डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है जो की ए प्लस बना हुआ है तो अभी हम इसको ऊपर चलते हैं और टाइटल और बुलेट पॉइंट को आज ट्रीबध करने का ट्राइगर्ट तो उसके पहले किसी लिस्टिंग को अप्टमाइस करना है तो उसके लिए हमें वर्ट चाहिए होगे जो मैं और यहां है चीक है आप देखेंगे यहां पर 34 keywords यहां पर निकाले हुए है अब इसके बाद हम जैसे सारे keywords को select करते हैं यहां पर तो आप देखोगे export में में पास दो तिन डिफरेंट डिफरेंट पीचर आ रहे हैं जैसे कि यहां पर मुझे single term भी मिल जाए और long tail keyword भी मिल जाए तो मैं आपको बहुत simple तरीका बताऊंगा जिसका use करके आप long tail keywords as well as single words भी use कर सकते हैं ठीक है तो अभी हम क्या करेंगे हमने सारे keywords select कर लिए हैं इसको हम export करेंगे frankenstein ठीक है आप देखेंगे इतने भी keywords हैं यहां पर आ चुके हैं यहां पर आ चुके हैं तो आप देखो कि हमारे जितने भी 34 keywords से यहां आ चुके हैं लेकिन obviously इसमें मैं यह भी चाहूँगा कि अगर हम इनको जब segregate करते हैं तो let's suppose मैं उपर से आपको एक चोटे से एक्जांपल दिखा है और नीचे देखेंगे big size लगा लिखा है तो यह basically दो long tail keywords है लेकि मुझे single single term भी चाहिए so that मैं अपनी listings का जो title बुलेट पॉइंट है उनको बहुत बेटर तरीके से बना बहूं ज्यादा optimize कर भाऊं तो उसके लिए हम Frankenstein tool का use करेंगे तो अभी हमारे यहां पर जब हमने keyword डालेते अब इनको further sort करते हैं ठीक है कैसे करेंगे we want one word per line तो एक जितने भी unique word है वो एक सा तरफ आ जाएंगे इसके बाद आप चाहो common words हटा सकते हो तो remove duplicate होके आप देखोंगे real time पे यहां पर words हट चुके है ठीक है अगर कोई single word है जैसे a, for, a, n तो यह भी आप हटा सकते हैं ठीक है अगर आप चाहते हैं कि यहां पर कोई number है अगर आपका तो आप चाहो तो numbers भी हटा सकते हो अगर number आप बचाना चाहते हो तो protect numbers भी कर सकते हो ठीक है तो इस तरीके से आप के जितने भी single terms है from the long tail keywords वो निकलाते है ठीक है तो अ कहां से beauty शुरू होती है scribble की तो अब आप देख सकते हो scribble में यह सारा data जो हमने डाला था keywords का वो आ चुका है वो उसने populate कर लिया है और left section में आप देखोगे उपर सबसे उपर दिख रहा है words 27 by 27 और नीचे जो हमने phrases थे वो 34 by 34 आ गया है ठीक है अब आप यहां पर देख कोड क्या कह रहे है color code हमारा यहां पर search volume को define कर रहा है ठीक है अगर जितना red होगा उतनी जादा उस keyword की search volume है उतनी जादा लोग search कर रहे है उस keyword को अगर वो black की तरफ है तो obviously उसकी searches zero है या बहुत कम है ठीक है तो इस तरीके से अब हमें जो high ranking या high search volume वाले keywords है वो अपने य India Limited का तो हम इसका जो title है इसको copy करेंगे and के बाद यहां title में paste कर देंगे तो आप देखोगे कि यहां पे सिर्फ seed germination tray यह keyword use हो रहा है तो आप देखोगे अगर आप one का मतलब यह है कि यह एक बार use हुआ है आपके पूरी listing में अब long tail में चलते हैं तो long tail में आप नीचे दे लेकिन इसी keyword ने आपका germination tray जिसका search volume जादा है उसको भी cover कर लिया तो in this way आपने एक ही साथ एक space में minimum number of characters के साथ जादा reach बढ़ाई है ज्यादा visibility बढ़ाने की कोशिच किये अपने listeners को ज्यादा better तरीके से optimize किया है तो आगे बढ़ते हैं bullet points पे वो यहां पे copy paste करते है और तो basically खाली listing में 4 bullet points तो अब हम देख सकते हैं कि इस पूरी listing में क्या-क्या keywords या phrases यूज हुआ है तो words के case में हम देखेंगे tray एक बार use हुआ है, seedling एक बार use हुआ है, germination एक बार use हुआ है, reusable एक बार use हुआ है, growing एक बार use हुआ है, तो वहीं phrases के case में अगर हम देखेंगे, तो हम देख सकते हैं, germination tray एक बार use हुआ है, seeding tray एक बार use हुआ है, इसके लाबा कोई भी ऐसा keyword नहीं है, जो अभी यहाँ पर use हुआ है, ठीक है, apart from that, इस कीबल की एक बहुत अच्छी चीज़ ये भी है, कि अगर आपको यह पता करना है, कि let's suppose, जो यह seeding germination tray है, यह word कहा कहां use हुआ है, तो आप इस पर simply click करेंगे, तो वो जो keyword है, वो highlight हो जाएगा, तो आपको germination tray देखना है, तो germination tray पर आप click करेंगे, तो आपको दिखा देगा, कहां पर वो term use हुआ है, ठीक है, तो इस listing को optimize करने से पहले, एक चीज़ और मैं आपको इस scribal tool की beauty है, वो दिख है, आप चाहें, तो इसको edit भी कर सकते हैं, लेकिन उसने, जो amazon की guidelines है, 200 की, वो ले रखी है, तो इसको रहने दे, it's totally up to you, अगर आप कुछ लोग पसंद करते हैं, कि उनका जो title है, वो 120 करेक्टर से उपर ना जाए, तो उस तरीके से यहाँ पे अपनी जो limit है, वो set कर सकते है, it's kind of a soft limit, जिसको आप यहाँ पे अपने according set कर सकते हैं, ठीक है, and the best part is, कि आप यहाँ पे अगर चाहते हैं, कि यह limit ignore करना चाहते हैं, तो आप simply इसको click करेंगे, तो वो ignore कर देगा, आप चाहें, तो कितना बड़ा भी title बना सकते हैं, ठीकिन, I would highly recommend, कि आप इसको ignore ना कर हैं, उस limit के अंदर हैं, ठीक है, तो अब मुझे इस title को अगर और improve करना है, तो कैसे करेंगे, बहुत simple सा है, obviously, bio blooms agro India private limited, जो नाम है, वो इनके brand name है, तो चलिए इस listing को optimize करते हैं, जो keywords हमने डाले हैं, जो हमने finalize किये हैं, उसके basis पे, तो सबसे पहले हम देखेंगे, bio blooms ag agro India private limited, यह already brand name है, तो इसको हम छेड नहीं सकते हैं, इसके आगे लिखा है, plastic seed germination tray, 50 cavity black 10 pieces, तो सबसे पहले मैं देखूँगा, कि जो सबसे ज्यादा search volume वाला keyword है, वो है seedling tray, आप देखोगे, यहाँ पे जैसी आप keyword डालने शुरू करोगे, तो scribal खुदी आपको suggestion देदेग आप देखोगे, यहाँ पे one लिखके आगया और यह strike out हो गया है, इसके अलाबा आप यह use करना चाते हैं, हम pipe लगाएंगे, इसके बाद आप यूज करना चाते हो, कि मेरा जो दूसरा keyword है seed tray, मैं use करूँगा यहाँ पे plastic seed tray, तो यह आ चुका है, ठीक है, अब देखोगे कि second जो keyword है, वो भी cut हो चुका है, तो यह कोई hard and fast टूल नहीं है, I am just trying कि जो मेरे high search volume वाले जो keyword से मैं उनको use करने कोशिश कर रहा हूँ, it's totally up to you, अगर competition बहुत high है, तो आप mediocre या low search volume वाले पे पहले rank बना सकते हैं, then move to the high competitive keywords, it's totally up to you, मैं इस tool को कैसे use करना है अच्छे तरी सकते हैं, इसके बाद लेते हैं हम hydroponic tray, तो वो आ चुका है, हम इसको ले लेते हैं, ठीक है, आप देखेंगे उपर हमारे जो numbers हैं, वो भड़ते आरे, 128 bytes सक पहुँच चुका है, ठीक है, और यहाँ पे hydroponic tray, यहाँ पे हमारा cut चुका है, tray words हमारा चार बार यूज हुआ ह seedling हमारा दो बार हो चुका है, seed दो बार, ठीक है, और नीचे आएंगे, seed trays for germination, seedling trays for plants, यह हमारे keyword है, और इसको हम use करने की कोशिश करेंगे, seed tray for germination, okay, and for plants, seedling tray for plants, ठीक है, इनको कोशिश करते हैं, कहीं पे fit करने के लिए, तो जैसे यहाँ पे था seedling tray, तो इसको use करने की को रहा है, okay, तो उसमें नहीं लिया है, तो उसमें वापस करेंगे, tray पे रखेंगे, so that यह first हमारा keyword माँ पे maintain रहे, ठीक है, तो अभी तक हमने यह title में keywords डाले है, लेकिन यहाँ पे problem है, problem यह है, कि as per the Amazon guideline, latest guideline है, उसके according, आप किसी भी keyword को, दो बार से यादा repeat नहीं कर सकते है ठीक है, यह आपको ध्यान रखना है, तो अभी आप देखोगे, जैसे tray word है, tray word है, and then again tray word है, and then again, तो हम चार बार tray word यूज कर चुक है, तो बहुत दो बार से यहादा नहीं कर सकते हैं, तो हमें इस चीज का ध्यान रखना पड़ेगा, तो obviously, I would say, कि अगर मेरे multiple times tray word आ रहे ठीक है, तो यह हमारा यहाँ पर keyword कर चुका है, जोकि यह plastic material है, and इसके बाद हम hydrophonic or seed germination tray जो है, इस keyword को भी हम यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है, और यह last में उन्होंने pipe लगा रखा है, इसको हटा सकते हैं, 50 cavity, and इस तरीके से आपका जो 114 character का लगबग, तो title है, वो कर सकते हैं, इसके लाबा आप यहाँ पर ही caps में अगर करना है, पूरा title तो आप caps में कर सकते हैं, आपको small में कर सकते हैं, लेकिन as usual जैसे मैंने बताया है, कि आपको सब कुछ caps में नहीं करना होता है, तो seed trip or germination, यह हमने use किया, अभी हम यहाँ पर try करते हैं, कि हम किसी तर अगर हम bullet point में जाएं, तो आप bullet point पहला जो लिखोगे, उसमें लिखा है start strong, मैं हमीशा बोलता हूँ, अगर आपका bullet point में आप headers यूज़ कर रहे हैं, it should be in caps, उसके बाद लिखा है promote healthy seedling growth with optional drainage and aeration, इसके बाद second bullet point में है, durable and usable, if usable use हुआ as a keyword, third में growing है, fourth में कोई भी keyword नहीं है and fifth हमारा बनाई लिख, तो यहां पर हमें चीज़ें देखनी होगी, तो सबसे पहले तो हम इसको caps में करते है, start strong को, let's suppose मेरा जो header है वो यह है, उसमें बाद दिनों लिखा है promote healthy seedling growth with optimal drainage and aeration, ठीक है, उसको हम लिख सकते हैं, this hydrophonic, यह हमारा keyword आज है hydrophonic and इसको पूरा हम ले और plants, यह तीन चीज़ें यहां पर आ चुकी है, पहले सिर्स यहां पर seedling था, तो इस तरीके से आप further keyword यूज़ कर लेंगे, और यहां पर देखेंगे हमारा hydrophonic tray हो चुका है, strike out होगे कि हम एक बार यूज़ कर चुके है, ठीक है, durable and reusable यहां पर लिखा हुआ है, अब यहां यहां पर यूज़ कर सकते हैं, जैसे germination tray, अब इस keyword को ले सकते हैं, this germination tray यहां आ चुका है, तो नया आप bullet point क्या है, this germination tray is made from 1 mm thick, you will treated plastic for long lasting use, तो आपका एक और keyword यहां पर आ चुका है, तो इस तरीके से आप next bullet point के लिए भी जा सकते हैं, जिसमें है, efficient space saver, 9 large cavities, 8 cm for ample growing space, बात लिख सकते हैं, यहां पर, तो मैं चाहता हूं कि मैं पहला वाला जो keyword है, seedling tray उसको फिर से use करूं, this seedling tray तो आ चुका है, और आप चाहें तो यह ले सकते हैं, जिससे दोनों keyword cover हो जाएं, seedling tray भी और plants भी, this seedling tray for plants have 9 large cavities and 8 cm diameter for ample growing space and all, तो अभी आप देखोगे, दोन कर सकते हो, इस limit को, but obviously we know that कि 100 character की limit होती है, तो obviously आपको यहां पर कुछ cut shot करना पड़ेगा, आप चाहें तो यहां से कुछ cut shot कर सकते हैं, तो यह हमारा 99 character का आ गया है, और इसमें हमने main keyword, जिसकी actually जरूरी है, listing में, वो keyword होना वो अब आ गया है, और for long lasting use की हमें जरूरत नह ही थी, तो वो हमने हटा दिया, इसमें भी देख लेते हैं, अगर हम कुछ कर सकते हैं, तो seedling trace for plants have nine large cavity, और ample growing space, ठीक है, हम diameter हटा सकते हैं, लेकिन obviously हम bullet points लंबी लिख सकते हैं, मैं बस आपको एक example के लिए दिखा रहा हो कि, जो से important है, वो bullet point को होना ज़्यादा जरूरी है, ठीक है, इसी तरीके से आप अपना चौथा point भी बना सकते हैं, तो अब हम तीन bullet point बना चुके हैं, and similarly आप अपना fourth bullet point या पर bullet point बना सकते हैं, and description लिख सकते हैं, तो in this way the entire scribble to work, इसके बाद अगर आपका, माल लिजे, Amazon account यहाँ पे connected है, तो आप helium में directly Amazon listing, जो यहाँ पे को और वहाँ पे जाके अपने Amazon sales rental में paste कर सकते हैं, ठीक है, तो I would highly recommend कि जिस तरीके से मैंने इसके तीन bullet point बनाए है, I would suggest मैंने fourth or fifth bullet point इसलिए नहीं बनाया है, क्योंकि I really want कि वो आप लोग try करें, आपके सामने इस वीडियो को आप pause करें, सारे keywords आपके सामने हैं, और उसके बाद इसको try करें, बनाने का, कि fourth or fifth bullet point क्या होना चाहिए, और आप चाहें तो उन bullet points को amazingmarketer24 at gmail.com पे भेज सकते हैं, I will analyze those और मैं अपना feedback आपको दे दूँ है, so that कि आपने वो चीज अच्छी किया है, ठीक किया है, या उसमें कोई और improvement का scope है, तो ये था Helium 10 का scribble tool, Helium 10 tool क का link मैंने description में दे दिया है, और अभी Helium 10 का special offer चल रहा है, आप 30% discount avail कर सकते हैं, और 12 month platinum subscription, I would highly recommend कि आप इस tool को एक बार जरूर try करें, आप देखेंगे कि आपकी listings की quality और visibility दोनों कैसे improve होती है, और अगर कोई भी doubt है Amazon business से related, तो one-on-one consultation आप book कर सकते हैं, वीडियो को like करें, चैनल को subscribe कर लें, and finally keep selling, keep smiling.